राफेल डील की जांच के लिए दाखिल रिव्यू पिटीशन को सुप्रीम कोर्ट ने खारिज कर दिया है। केंद्र सरकार को बड़ी राहत देते हुए चीफ जस्टिस की अगुवाई वाली बेंच ने सरकार को क्लीनचिट दी है। संविधान पीठ ने कहा कि मामले की अलग से जांच करने की कोई आवश्यकता नहीं है। सर्वोच्च अदालत ने केंद्र सरकार की दलीलों को तर्कसंगत और पर्याप्त बताते हुए माना कि केस के मेरिट को देखते हुए फिर से जांच के आदेश देने की जरूरत नहीं है। 14 दिसंबर 2018 को राफेल खरीद प्रक्रिया और इंडियन ऑफसेट पार्टनर के चुनाव में सरकार द्वारा भारतीय कंपनी को फेवर किए जाने के आरोपों की जांच की गुहार लगाने वाली तमाम याचिकाओं को सुप्रीम कोर्ट ने खारिज कर दिया था। सुप्रीम कोर्ट ने कहा था कि फैसले लेने की प्रक्रिया में कहीं भी कोई संदेह की गुंजाइश नहीं है।
आप याद करिए, पहले उन्होंने बार बार हल्ला किया कि रिलायंस को दे दिया गया, मोदी जी ने दे दिया। दसॉल्ट कंपनी ने कहा कि रिलायंस ये भारत सरकार नहीं तय करती, हम तय करते हैं। रिलायंस, महिंद्रा, कई कंपनियों को हमने ऑफसेट क्लॉज में दिया है जो हमारा पार्ट है। दूसरा झूठ क्या बोला उन्होंने कि पूर्व राष्ट्रपति फ्रांस के फ्रांकोआ होला ने प्रधानमंत्री को चोर कहा है। ये राहुल गांधी की टिप्पणी है, ठीक है। तो पूर्व राष्ट्रपति फ्रांकोआ होला ने कहा कि यह बिल्कुल गलत बात है, झूठ है, और जो भी ऑफसेट का निर्णय है वो दसॉल्ट करती है, मेरा इससे कोई मतलब नहीं है। तो तीसरा झूठ हुआ। अब चौथा झूठ देखिए जो सबसे बड़ा था, आप लोगों ने देखा होगा, राहुल गांधी ने पार्लियामेंट में झूठ बोला कि फ्रांस के राष्ट्रपति जो हमारे अभी हैं इमैनुअल मैक्रॉन, उन्होंने उनको कहा है कि ये डील को हम डिस्क्लोज कर सकते हैं। याद करिए आप, जबकि एक सीक्रेसी क्लॉज था। भारत के संसदीय इतिहास में पहली बार हुआ कि फ्रांस सरकार को संसद की डिबेट चलते समय ही एक स्टेटमेंट इशू करना पड़ा कि राहुल गांधी झूठ बोल रहे हैं। फ्रांस के राष्ट्रपति ने ऐसा कुछ नहीं कहा। तो राहुल गांधी ने अपने झूठ में दसॉल्ट रिलायंस को ही नहीं लपेटा, फ्रांस के वर्तमान और फ्रांस के पूर्व राष्ट्रपति दोनों को लपेटा। फिर कहा क्या उन्होंने कि कैबिनेट कमेटी ऑन सिक्योरिटी को लूप में नहीं रखा गया।
उसको भी बताया गया कि सारे फैसले हुए, कैबिनेट कमेटी ऑन सिक्योरिटी ने इसको बार-बार कंफर्म किया है, उसके बाद आगे कोर्ट हुआ। लेकिन सबसे मजा आया राहुल गांधी की विद्वता पर जब उन्होंने राफेल के दाम के बारे में देश को बताने की कोशिश की। और ये सब उनके ट्वीट मेरे सामने है, मैं उसी से पढ़ूंगा, अपना कुछ नहीं पढ़ूंगा। पहले क्या कहा, देश का चौकीदार खुला जा सिम सिंह कब कब कहता है, अंबानी को राफेल में 1,30,000 करोड़, ठीक है। और बाकी बात अब देखिए उनका, अप्रैल 29 2018 जनाक्रोश रैली न्यू दिल्ली 700 करोड़, जुलाई 18 में 520 करोड़, अगस्त 10 18 रायपुर रैली 540 करोड़, अगस्त 11 जयपुर रैली 520 करोड़। तो आप देख रहे हैं उनकी रैलियों में दाम कैसे बढ़ रहा है और घट रहा है। लेकिन सबसे जो जोरदार बात है कि उन्होंने एक जगह इतना तक कह दिया कि इसका दाम है 570 रुपया, यह भी कहा, वो सब हमारे पास में है। तो राहुल गांधी की कितनी समझदारी है दाम के बारे में, जबकि बार-बार मिस्टर नाम्बियार ने साफ-साफ कहा था कि this is the pricing thing और ये देश के लिए हित में है, ये सारी बातें आई हैं। congress ने झूठ बोला, हमारे ईमानदार लोकप्रिय प्रधानमंत्री के खिलाफ कैंपेन किया, भारत की विदेश में साख को घटाने की कोशिश की फ्रांस के राष्ट्रपतियों के सामने, और झूठ पर झूठ बोलते गए। आज राहुल गांधी आपको माफी मांगना जरूरी है, क्योंकि सुप्रीम कोर्ट ने आपको फर्स्ट राउंड में हराया, जनता ने आपको जनता के कोर्ट में हराया, और आज रिव्यू जो आपके बिहाफ पर लोग लड़ रहे थे, आपके प्रॉक्सी, तो रिव्यू को भी रिजेक्ट किया और आपकी माफी पर डिफेमेशन में आपको छोड़ा है। अगर आप माफी नहीं मांगे होते तो आपको नहीं छोड़ता। तो कोर्ट से बचने के लिए तो आपने माफी मांग लिया राहुल गांधी, जनता की आंखों में आंख मिलाने के लिए क्या माफी मांगेंगे आप?
ताज़ा अपडेट्स के लिए Arth Parkash TV को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें।